और मारा आज का फोकस है केंद्रिय बजट में जो राज्जियों के लिए प्रावधान किये गया है उसको लेकर के क्योंकि राज्जियों के विकास के साथ ही देश का विकास संभव है इस पश्च दोर पर ये जो कोबिलेटरी फेडरिलिजम के भावना है बजट में भी इस पश्च दिखाएगी वितमंत्री ने कहा कि एकनॉमिक पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाये जाएगा और आर्थिक सुधारों के अगले चरण में विकास और रोजगार पर फोकस रहेगा वितमंत्री ने कहा कि राज्यों से आर्थिक सुधारों पर काम करने के इनोंने अपील किया राज्यों को लैंड, लेबर, कैपिटल और अंट्रोपिनर्शिप पर में सुधार लाने के अपील किया और इसी आधार पर उनको ज़्यादा आवंटन दिया जाएगा अब तक सबसे बड़ा डिवलूशन स्टेट्स के लिए किया गया है आपको याद होगा कि बजट में पूजी गज जो खर्ज है यानि कैपिटल एकस्पेंडिचर उसको 11,11,11,11 करोड रखा गया है लेकिन राज्यों को अत्रिक्त 1.3,00,000 करोड रुपई दिये जाएंगे और राज्यों की जो हिस्सेदारी है उसमें लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है मुनियादी रहाचे के लिए राज्यों को 50 साल का ब्याजमुक लोन भी मिलेगा और ये जो सिलसला है वो लगातार जारी रहेगा बीते बजट में भी इसकी विवस्था की गई थी केंद्री करो में अगर राज्यों की हिस्सेदारी देखें तो ये 12.5 लाक करोड रूपए किस तरपर है और केंद्री की जो सेंट्रली स्पॉंसर्ट स्कीम है उसमें भी राज्यों सरकारों को हिस्सा मिलता है करीब 5 लाक करोड रूपए राज्यों को मिलेंगे राज्यों को मिलने वाले अनुदान में भी जो ग्रांटिन एड है उसमें इस बजट में 29 फीजदी की बहुत रीकी गई है इस तरह से कई सारे मध हैं जिसमें राज्यों सरकारों को पैसे दी जाता है 3.9 लाक करोड रूपए ये काफी बड़ी राशी है जो की ग्रांटिन एड के तोर पर दी जाएगी प्रफिसर अश्रीनिक महाजन इस वक्त मारसा जोड़ने आथि विशलेशक हैं अर्थ शास्त्री हैं बहुत दोधनेवात सरवक्त निकालने के लिए तो ये जो फोकस है राशीयों पर लगातार और भी हमने देखा कि अब तक का सबसे बड़ा डियेवलूशन जो ट्रांसफर हें वो राज्ययों के लिए किया गया तो राज्यों पर इतना फोकस क्यों नजरा रहा है आपको लगता है कि से पहले के बज़टों में राज्यो पर इतना बड़ा फोकस दिखना ही रहा था लगातार राज्जियों का शेर केंदर सरक्कार की तरफ से बढ़ता जा रहा है हम देखते हैं कि पहले 32 परसंट शेर टैक्स डेवलुशन का मिलता था अभी वह 42 प्रतिशक मिलता है चोदमे वितायों के बाद हुआ और यह एक बहुत बड़ा कदम था क्योंकि राज्जियों की शिकायत रहती थी कि हम centrally sponsored schemes minimize करना चाहिए और हम अपनी schemes बनाएंगे अपने आधार पर इसको बहुत अच्छा तर्क था इसके आधार पर 42 प्रतिशक शेर देना शुरू किया और centrally sponsored schemes जो है उसको कम किया गया ता अपनी खुद की sponsor करके schemes चलाएं इस budget में हमने देखा कि काफी बड़ी मात्रा में पिछले budget में भी काफी व्रिद्धी हुई थी उससे ऊपर अभी इस budget में भी व्रिद्धी हुई है राज्यों की आम तोर पर शिकायत रहती है कि केंद्र उनको कम पैसे देता है क्योंकि हमा रहे हैं केंद्र के पास अधिकार भी ज्यादा रहते हैं इसलिए राज्यों को devolution भी मिलता है लेकिन हम देख रहे हैं कि पिछले समय में जो यहां पर सरकार इस बार भी दिया है इसे पूरू में भी सरकार होने दिया और और इस मोधी government के आने के बाद लगातार राज्यों पर focus है और बार बार fiscal federalism की बात के साथ साथ एक cooperative federalism की बात भी की जा रही है कि सब लोग मिल करके देश को विकास करने की तरफ आगे बढ़ें कई ऐसे मुद्दे हैं जिन पर राज्य सरकारों को ही काम करना होता है कुछ हद तक शिक्षा भी है बाकि कुछ कई ऐसे विशे ह हरने हैं घंड़ सरकारों को करने होते हैं हमारे आप जानते हैं कि Centerless है State is concurrent list है उसके कारण की कर्दवे भी है और एक तरफ ठीव प्रकार से निरवा कर पाए इस दिये केंदर से उनको अनुदान भी दिया जाता है अनुदान राशी भी दी जाती है infrastructure के लिए भी पैसा दिय यह कर मुक्त टेक्स जो किसी भी प्रकार के इंट्रेस्ट मुक्त जो है उनको लोन दिया जाएगा लेकिन बड़ी बात यहां पर यह है मैं अजय जी यहां रिखांकित करना जाता हूं कि राज्यों को जितना जैदा शेयर अभी मिलता जा रहा है उसका दुरूपयोग भी बह जो भी राशी उनको दी जाती है जिस काम के लिए दे जाती है उसका उपयोग न करते हुए फ्री बिजदी, फ्री पानी, फ्री ट्रेवल, मंगल सूत्र, तमाम प्रकार की ऐसी राजनितिक फाइदे के लिए उनका उन ग्रांट का इस्तिमाल लगिया जाता है लेकिन सर एक अनुसानशा करता है? देखी ये बात सही है कि फाइनांस कमिशन की रिकमेंडेशन होती है और उनको केंदर सरकार को मानने या आमानने करना होता है लेकिन अभी तक की प्रथा ये रही है भारत के समिधान के लागू होने के बाद जब से जितनी भी जिस प्रकार की भी सब को पूर्णतिया माना गया है सभी सरकारों ने माना है जहां तक किसी खास मुद्दे के लिए जब पैसा दिया जाता है उसका उसी के लिए उप्योग होना चाहिए इसलिए अभी केंदर की तरफ से कई प्रकार के रिस्टिक्शन भी लगाए गये हैं कि जो अधा में कल वितमंत्री थी उसके बारे में हम एक बार सुना देते हैं दर्शनों को उसके बाद उसके आपका क्वेक रेक्शन लेंगे कल वो करनाटक में थी और उन्होंने राजी किस थी और महंगाई को लेकर के बड़ी टिपणियां की राजी सरकार दोरा जो भेदभाव का आ वितमंत्री ने ये भी का कि राजी में अपनी पांच गारेंटियों को पूरा करने के लिए एक लाग करोड रूपय का उधार लेया गया और आजी की आर्थिक स्थिति खराब होती जा रही है उन्होंने सिधारा में सरकार पर SCST फंड के डाइवर्जन पर भी चिंता जता ह रही है वरीजिर सेटंट, सिल्पटेश्रेसाय के लिंध है कि nhân यंदिन एंघ सिल्टेंट, वी औरीज आ हीग विंद अवे हीगे अधिनिके बिंधे। मैंडियोर अफिलेशन और दॉबा कि न जदेलेवलेशूर दामया थे ळदेस्ट मिझा होतै, ब्लेकरा पेच्ट conscient expenditure spending not happening or even reduced with statement saying because I'm doing all the welfare which I promised all the five package that I've given I can't spend money on capital expenditure if you don't spend money on capital expenditure employment is not going to come to Karnataka you won't have your youth getting employed unless capital expenditure money is spent mayhaanji ji ye joh rojgaar ko leekar ke sawal utha a Wenthalla 13 का scripture raag yorki raag townspari k doctrine as a so appear Jin Jin raaj joe ne iso pracace with tea anishasin hinta bursty है उन सब राज्यों में कहीं ना कहीं अलगलग प्रकार से नुपसान हुआ है चाहे वहां की जनता को ज्यादा कीमते देनी पड़ रही हो इन्प्रेशन ज्यादा हो गई हो या उद्योग वहां से बाहर हो रहे हो या लोगों की बिरोजगारी बढ़ रही हो या अधियर देश का उधारन है उमारे पास करनाटका का उधारन अभी नया बन रहा है लगातार जो राज्ये अच्छी वित्तिये स्किती में थे सर्पलस में थे वह इस प्रकार की मैंने जो पहले जिक्र किया आप इससे पूर्व की कैसे वित्तिये अनुशासन हिंता के कारण और उसके साथी साथ freebies और राजनितिक अपने हित्त साधन के कारण सरकारे अपने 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 राज्ये को यानि जो वहां की leadership है उसको इस बात को समझना होगा कि वो अपने राज्ये के खिलाफ काम करें यहां समिधान की एक सीमा है कि समिधान एक आधार पर उस राज्य को कितना पैसा दिया जाता है, बज़ट की बी एक सीमा होती है, भारत में अभी 48 लाग करोड रुपे का भजट है, उसको आप 100 लाग करोड strong रुपे का नहीं कर सकते हैं, सभी राजियों की आवशक्ताओं को पूर नहीं कर सकते हैं, कई राजियों के वित्र मंत्री बार बार इस बात को कहते हैं कि हमारा हमारी वित्तिया हालत खराब है केंद्र सरकार हमें मदद नहीं करती है लेकिन एक counter question उसी समय आता है कि ये वित्तिया हालत खराब कैसे हुई उसके बारे में जानकारी लीजिए आज पंजाब की मैंने लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा कानग्व नगल करूर रुपए में तैएस लाग करूर रुपए से जिएटा तो राज्यों को दिये जा रहे है इसलिए राज्यों की जिमेदारी विकास की इस कहानी में कदम ताल करने की जरूथ है वक्त मेरे पस इतना ही है लेकिन किसीizon ह और दिन हम राज्जियों पर खासतोर पर जो आपने फ्रीवीस की बात के उस पर हम जरूर चर्शा करेंगे, फिलाल आपका बहुत बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए, तो आगे बढ़ते हैं, और Economy Today की पुरी टिम को आपको इजाज़त देना होगा इस वक्त, फिला डिन्डिनोस तो खबनों का सिस्था लगातार जा रही है, लेकिन आपको हम छोड़े जाते हैं कारोबार जगत